जैमातादी बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेश कारिक्रम में और मैं हूँ मौलिका शर्मा देते हैं यादेवी सर्व भूतेशु शक्ति रुपेंड संसता नमस्तस्ताई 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 नमो नमा यहाँ 21 सितंबर गुरुवार को शार्दिय नमरात्रो का शुबारंब होने जा रहा है क्या कुछ विशेश किया जा सकता है मा को पसंद करने के लिए श्रिंगार में क्या कुछ विशेश कर सकते हैं मा को कौन सा भोग अती प्रिये हैं द sinners के माते हैं ठजै जो खेतरी भी जी जाती है उसमें कि ओकश विशेश किया जासा है और वो तमाम बात हैं उससे कारे कम के जरी जरी बताएंगे हमारे से कारे कम के अशेram का आशिर्वार्देन जयमातादी आज आज आपसे नवरातर की चर्चा चलेंगे वैसे तो लगातार है आपसे जोड़े ही रहेंगे, कारेकरों के माजन से, आज आप हमें बताएं सरव पथम नवरातर का अर्थ क्या होता है? एक चीज बताता हूं कि अगर जो भी दर्शक इसको देख रहे हूं वो अपने नोट्स बनाएं क्योंकि जो मैं बताऊंगा वो चीजें प्रैक्टिकल हैं वो मैं किताबी ज्यान नहीं देने जा रहा हूं पहली चीज नवरात्रे का अर्थ होता है नो रातों को ही जागरत किया जाता अपने आपको क्योंकि रात के अंदर जो हमारी नहीं आते ठीक है इसलिए बिलकुर शुने उतार शुने के अंदर कियो हुए मंत्रों का उचारण कई गुना सफर तैक करता है इसलिए नौरात और दस्वाते इन नौ दिनों में किसकी पूजा अर्चना की जाते हैं वैसे सबसे बड़ी चीज है कि हम अगर ये पूजा कर करें सयम करें नियम करें यग्य करें भजन करें पूजन करें और योग साधना करें अब आता है कि पूजा किसकी करें इसका नाम ही है दुर्गा अश्टमी दुर्गा का मतलब दुर्गती दूर करने वाली दुर्ग का मतलब किला हमारी दुर्गती के खिलाब जो किला है उ तीन दिन हम दुर्गा जी की पूजा करें, चार से छे दिन हम लक्ष्मी जी की पूजा करें, और साथ आठ नौ दिन हम मात सर्स्वती जी की पूजा करें, संकर से बचाए, लक्ष्मी अपार दे, बगर उसके बाद सर्स्वती जी से बुद्धी भी मानते हैं, ताके लक्ष् शास्तरा मारकंडे पुरान का हिस्सा साथ सोच लोग साथ सोच लोग का समू जो है वो दुर्गा सब्शती है और इसका पाठ हमें करना चाहिए यह मंत्र कहां पर देखिए मंत्र का मतलब होता है कि मंत्र मन से जो तरण जाने की पैदा कर दे अब इसके लिए जो मन को जोड बढ़ी चीज्य बताने जाता हूं जो प्रियोग जानते हैं यो साधना करना चाहते हैं इसमें नब्ब्य मंत्र जो है मारन के हैं ऑर आपके 200 मंत्र दुर्गा सब्शती में उचाटन के हैं और 200 की मंत्र स्थंबन के आहिता है स्तंबन और वशी करें आप दुर्गा शब्चती के माध्यम से कर से इन नौ दिनों में दुर्गा सब्चती का पार्ट कैसे किया जाये गुरू जी ये भी आप हमें बता है दुर्गाइशब शती को रखो, सबसे पहले पुस्तक की पूजा करो, दुर्गाइशब शती issues का मतलब है स्रम माuen दुर्गा की उपस्थिति, लाल कपड़े बंद के रखो, लकड़ी का निचे हासंतो, चोक्टी पे लाल कपड़े बिचाओ, उस पे दुर्गाइशब शती करो दूसरे दिन भगवती का दूसरा और तीसरे दिन भगवती के उस दुरगा शबशती का चौथा झ्याइख करो चौथें दिन जोया 5-6-7-8 पाठ करू और उसके बाझाम इतेक्र नौवा और दस्वां पार्ट करो छठे देनां ग्यारवां करो और बार्वे दिन बार्वां और सुरी साथ में दिन बार्वां और तेरा पार्ट का करो टोटल तेरा अध्याई होते हैं 13 ध्यायों के मैंने आपको बता दिया पहले दिन पहला दूसरे दिन दूसरा तीसरा तीसरे दिन चौता चौते दिन 56 चात आठ पांची दिन नौ और 10 और 6 दिन 11 और चूटे दिन 12 अधर अधर फिर उसके बाद इसका रीवीजन कर दूए क्या मोरत है और क्या कुछ विशेश किया जा सकता है नो रहते दसने और जे सिदी का समय है है महुत बड़ा समय है हम इसके मचthrough का मूरुद मतलब गाट स्ताङता हमां हम ऐसके मटका सापीड जल से अभी शेक किया जाता है जिससे शरीर भी जागरत हो जाता है चलिए छे बजके तीन मिनट से लेगे आठ बजके बाइस मिनट सुबह घंटा चपन मिनट का योग है जिसमें आप अपने घट को स्थापिट करें दूसरा क्योंकि यह कब होता है अर्श्विन मा हो प्रती जाता है अब यह समझ लें 10 बजकर 69 मिनट से प्रतिपदा शुरू हुई है बीस तारीक को और ख़ता का बुई है दस बजकर 34 मिनट 21 तारीक को यानि कि यह समय है और इसलिए मैंने आपको बताया अगर मैं चौगडिया पे चले जाओ चौगडिया शुब समय देखने का ए का समय है और 9 12 से 10 42 का जो समय है वो उद्वेग का है इसलिए 6 बजके 12 से 8 बजके 9 मिनट का समय गंटा 56 मिनट का समय अती उत्तम है अगर कोई भूल जाए तब आप अभीजीत मूरत में करो अभीजीत मूरत जो है 11 42 से लेकर 12 बजके 37 मिनट तक है 11 36 12 24 यह अलगलग इलाको में उजयन की तर्व यह और दिल्ली की तर्व यह तो यानि कि यह अभीजीत मूरत वो होता है जिसमें आप कोई भी काम कर सकते हो एक विशेश बात हो कितनी नवरात्री होती है कि देजिए नवरात्री चार होते हैं वैसे आप लोगों के लिए वैसे और भी बताता हूँ होते हैं मगर हम लोग जो हैं सर जो ग्रस्त है इसमें भी होता है समार्त और वैशनवी समार्त और वैशनवी वैशनवी का मतला हम लोग सब समार्त है हम वैशनवी नहीं है वैशनवी जो विदिवद दिक्षा की होती है वो लोग वैशनवी होते हैं हम लोग समार्त है ठीक कभी आगे और हमारे लिए दुर्गाशबश्चति कहयानिके नवरात्रे जो है वो दो हैं चैत्र मास में और अश्विनमास चैत्र का मतलब मार्च के महीने में और अश्विन का मतलब सब्सक्राइय और कुटूबर के में मगर उसके आजाता अशार और माग अशार और माग के जो नवरात्रे हैं वो बड़े ही गुप्त नवरात्रे हैं विशेश परकार की गुप्त साधनाय करने वाले जो लोग हैं वो उस समय किसी को इसका गवाह नहीं बनाते हैं और बड़े वीरान और अकेले स्थानों पर गुप्त नव और शुर्ष को गुष मॉन्डा की और पच्चिस शारी को किवकि रूटा कई लोग कलस्य भी स्थांपत करते थे किस दिशा में स्थांपत किया जार क्या डाला जाए यह छिए आप आप अपने पूरों का ARE जहां से सुर्य निकलता है यू सीधा खड़े हो जाए सूरे की तरफ ऐसे देखे स्टेट आपके आँकों के सामने सूरे हो तो ये हो गया पूरव पीछे हो गया पश्चिव ये हो गया उल्टा हाथ उत्र और सीधा हाथ हो गया दक्षिन तो पूरव और उत्र के बीच में इशान कौन होता है उस इशान कौन पे आप अपने घट को स्तापित करें और घट को स्तापित करने पहले जमीन पे कुछ मिट्टी बिचाएं और उसमें गाये का गोवर मिलाएं रेत मिलाएं और उसके उपर आप थोड़े से यव यानि की जोओं डालते हैं उसके ओपर घट स्थापित करते हैं यह अलग पातर में जोओं अलग मीजदें और घट स्थापित करने के लिए क्लश्च बनाके उस पर आप स्वस्तिक यह दुर्गा जी का निशान बनाके अस्ट यंत्र बनाके उसके ओपर दुर्गा जी का वो क्लश्च जो है स्तापित करें सबसे पहले आपका मिट्टी का भी हो सकता है अगर धातु का बनाओ बहुत अच्छा क्योंकि नौ दिन रहना है वो खराबना हो दूसरा फिर मौली मौली बढद पढ़त के उसके अंदर जल डाल दो जल डाल के ऊसमें थोड़ी से चावल डाल दो अक्षप डालना उसके बार पांच रतन जो है पांच परिकार के रचातु वह टल दो तुल्सी की पती डाल दो सर वाशदी डालो, उसके बाद इसको तिलक करो, चारो तरफ से नौ तिलक कर दो, उसके बाद फूल डालो, दुर्बा डाल दो, दुर्बा घास है और दुर्बा जो होती है, वो हमारे लिए एंटिसेप्टिक, एंटिबैटिक और सबसे ज़्यादा पवित्र करने की बनस्प वह दुरवा है दुरवा डाल दो उसमें शिक्के ढाल दो और पान के नौ पते अबने रख दिया उसके ओपर कोई ढक्कर रख दो या दोना रख दो दोने में द्भिय हम से कर देते हैं उसमें क्या कहते हैं हम सब सब दुता शाब करते हैं पूजा कर के बाद उसके उपर फिर नारियल रखते हैं अब आपको मैं और बताता हूँ नारियल यूँ पकड़ोगे तो जो उसका पिछला इसा होता बड़ा इसा जैसे जिससे नारियल ऐसे लगा होता है पैदा होता है वो उसका मुह होता है आगे चोच होती है वो उसकी पूछ होती ह हूँ क्योंकि अगर नार्यल को आपने ऐसे लीचे मूँ करके खड़ा कर दिया तो रोग हो जता है अगर अगर उसका मूँं उपर करके खड़ा कर दिया तो याद रखो आपकी विर्द्धी रुक जाएगी बुढ़ी बुद्धी खराब हो सकती है और अगर आपने उसको उपर रखा तो धन्हानी हो सकती है इसलिए मुझ हमारे सामने हो तो वो सर्वसिद्धी प्रत होता है और नारियल कौन सा बालों वाला देखिए दो चीज़ा है एक तो नारियल होता 90 लोगों को मालूम ही नहीं होता एक हो लपेट के मौली बांद के उसको स्थापित किया जो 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 बोलते हैं कुछ लोग उसको खेतरी भी बोलते हैं वो कैसे बोलते हैं और उसकी क्या विधी है आप हमें बताएं देखिए कलश्ट में सुक्ष समर्दी भैवब प्राप्त हो मंगल कामनाई हो कस्ट दायक निवास है और उसके नीचे ब्रमा जी का निवास है अब आपको बताता हूं मिट्टी का पात्र ले लो और उसके अंदर जो डालो जों के चारों तर्व जों इस तरह से दबाओ कि कलश के नीचे दबे ना ऊपर उपर रहें थोड़़ थोड़ी मिटी उपर छिड़क दो गाये का गोबर होना चाहिए पानी का अच्छा चीटा दो बिल्कुल पानी भी नीच भरना और चूहों से और पक्षियों से बचा के रखना क्योंकि उसमें कलश में मैंने समान बताया सुपारी डाल दो उसके बाद आपने क्या करना है क्लश का एक चमतकार है और सम खेतरी का एक चमतकार है इसको जौरे भी बोलते है जौ बीजना भी बोलते है पंजाबी के तरफ के लोग इसको खेतरी बीजना भी बोलते है इसका मतलब यह है कि जब जौ उगे तब उन जौ को बड़े ध्यान से देखना होता है ये साल हमारा बहुत अच्छा जाएगा अगर व क्रश्ट जाएगा मगर एक और होता है उसके अंदर हजारों जब जुआरे बीजे जाते हैं किसी एक किस्मत वाले के जुआरे के अंदर बिल्कुल सफेद रंग का जुआरा जुआ निकलती है वो अगर जुआ आपके अंदर से निकल गया उसको तोड़ कर कपड़े में लप मतलब ही है कि यह अनुष्ठान कैसे जा रहा है सिरफ क्या कहते हैं यह नवरातरों के दिनों में भूजते हैं जब हम लोग कोई विशेश बड़ा अनुष्ठान करने जाते हैं तब हम उस कमरे के अंदर जो बीजते हैं और वहां किसी का प्रवेश नहीं कर लेते हैं नौर हमाइले की पुत्री है और अपने पिता के घर अपने पति का अटेखती है और वो अपना शरीर वहां कि प्याग मने के भाद वह इसलिए उसको नाम रखा गया शैल्टरी थीक तो शекल पूतरीया और उसको यादेश हो जाता उनको के शंकर जी तुझे पती रूप में प्राप्त होंगे क्योंकि वो हमेशा शंकर जी के अरधागनी है बस वो तपस्या करनी शुरू कर देते हैं और तपस्या का ही है पहले शैल रूपदारण किया पिर ब्रहमचारणी रूपदारण किया वो अलग अलग रूप है जिनके रूपों के हिसाब से सिद्धी की और सादक अगरसर होता है बहुत बड़ा इसका विदी विधान है अगर आप ढंग से और बिलकुल इमानदारी से कोई योग सादक आपको समझाए तो आप नौ दिनों के अंदर विशेश प्रकार की सिद्धियां प्राप्त कर सकते हो यह मागलत नहीं कह रहा हूँ बिलकुल हो सकती है मगर विधी दान यम नियम का पालन करते हो विधान से चलोगे तो बहुत बहुत ज़्यादा लाब आती है एक विशेश बात और बैल की सवारी कर रही है बैल पर मा विराजबान है और इस रूप को देखते जब ध्यान किया जाएगा ब्रिकुटी से दो विधी है चलो तब जो हमारा मन है वो मूलादार चक्र को जगरत करने के काबल हो जाता है मूलादार चक्र में कौन से शब्द सुनाई देते है कौन कौन सी दृष्टिया दिखती है कौन सी उसकी यक्षनिय उसके दर्शन होते है और विशेश प्रकार के मंतरों का ज्यान पराप्त होता है ये पहली स्टेज है मूलादार चक्र जागरत करने क्या भोग लगाया जाए मां को आप हमें बताएं गुरुजी घी और घी से बनी वस्तुए मतलब देश गाय का बना घी दान करो गाय के बने घी से बना यूई वस्तुए दान करो मां को भोग लगा वैसे हलवा हो गया पूरी हो गया, मिठाई हो गया ये मान का बहुत ही प्रिय प्रिय भोग है। चोक शांति समर्धि के लिए इन ने वरात्र में क्या कुछ विशेश किया जा सकता है। देखिए आपने जैसे पूचा कि सुक् सम्रिद्धि शांति मैं कर तो सब कुछ प्राप्त हो सकता है सुख शांति सम्रिद्धी नहीं आदमी स्यंसोता सिद्ध हो सकता है दुर्गा शब्षति का वीधी वत अनुस्ठान पता हूँ दुर्गा सब्शती का पाठ किस तरह से करना है दुर्गा सब्शती के समय आसन क्या हो दुर्गा सब्शती का पूरण विदी विदान से अगर आप करें नियम और पालन से मैं दावेगे साथ कहता हूं कि आठ दिन जीवन के क्रांती कारी परिबर्तन के लिए बहुत होते हैं इसमें आदमी सता सिद्ध हो जाता है, जैसे जैसे कालरातरी रूप, सिद्धी दातरी रूप आता है, खीक वही रूप सादक को भी प्राफ्त होता जाता है, यह मजात नहीं है, यह सच है, कौन-कौन से स्वर सुनाई देने हैं, कैसी ध्वनिया सुनाई देती हैं, कैसी खु के मनौ कामना पूरन षोज जाती है और जो वैशनवी सादक है यानि कि जिन्द का उदर्श कष भगवान की प्राप्ति है उसको मा भबुती का साक्षत दर्शन हो संक्षित में जानेंगे विदान कीस प्रक्रिया आप से संक्षीप्त के अंदर विदान के परक्रिया बताने का मतलब है कि हवाई जाज को ऐसे उड़ाना है तो ना वो उड़ेगा और वो लेगे गिर जाएगा यह बहुत विधी है विधी और विधान के साथ है मैंने आपको एक शब्द बताया यम नियम पाल्व करना आसन कौन सा हो दिशा कौन सी हो उसमें क्या क्या सयम है क्या भोग हम लें कैसे कुंडलनी के लिए नीचे कौन सी बस्तू रखते हैं और कौन सा क्या गयते हैं कई परकार के वो होते हैं बंधन होते हैं कौन सा बंद लगाना है उड़यान लगाना हीरयान लगाना कौन सा बंद किस दिशा पे रखनी है हवन के बीज मंतर कौन से है यह पूरा बहुत बड़ा एक विदी विदान है मगर अगर आदमी इसको जान के करें अरे भीया कुछ भी नहो नौ दिन दुंग दुर्गाई नमां दुंग दुर्गाई नमा का जाब करो निरंतर तो आप नौ दिन में से बहुत कुछ मिल जाएगा यह मजाग दिन नहीं है चलते चलते संदेश सुरू का कुछ पिशेश कहेंगे गुरुजी आप बच्चे मां के आगे रोते हैं तुम भी रोग मैं भी रोग और मिलके मां से उस शक्ति तप्तों से जहां से देवता भी शक्ति प्राप्त करते है उस जगजनी जगदंबी का दुर्गा से हम भी शक्ति मांगे अपने परिवार के लिए अपने जीवन के लिए हमारा अगंत और पिचंद सब ठीक हो जाए ऐसी प्रार्तना दुर्गती नाशनी मादूर्गा सिक करें गुरुजी आज जैकी तमाम जानकारियों के लिए बहुत शक्रिया धन्यवाद धन्यवाद जैवाद करें जैवाद